हरियों सर्विभ्य भाग्वत रस रसिके भ्य सुप्रभातम नमानसी भुयानसी श्री सनक सनंदन सनातन सनत कुमार आदय है चत्वार है रिशय है नारदम प्रती कथयंती भाग्वती कथायाह विशयेचे कीम कथयंती इती कृपया स्रिनवन्तु इक्सुनाम अपिमध्यान्तम शर्कराव्याप्यति श्थती प्रिथक भूताच सामिष्टा तथा भाग्वती कथा तथा भाग्वती कथा रिशय है कथयंती है नारद यथा संपून इक्सु मध्ये तस्य अन्तेच रसह तीष्थती शर्कराव्याप्यति तीष्थती किन्च यदा शर्करा प्रिथक भूता भावती ततह शर्करा यदा प्रिथक रूपेन आगच्छती आयाती वा त्रही चैसा मिष्टा भावती तस्य स्वादह तस्य स्वादू मधुरह भावती इतोपी अधिक मधुरा शर्कराशा भावती तथाईव यम भागवती कथा यदा वेदे भ्यह उपनिशत भ्यह विर्थक भूय यदा तीष्थती रस युकता भावती इतोपी माधुरी भावती माधुरी कथा भावती माधुरिय युकता भावती माधुरी येन परिपूर्णा रस युकता फलप्रदा आनंद प्रदा चैयम कथा भावती एतस्या हा भागवती कथा या हा इदमेव वैशिष्यम अस्ती कतनस्य आशयास्ती यथा दुगधे ग्रितम भवती रसे वरिक्षे आमूलाग्रम रसह भवती तथाइव इक्षुनाम अपी आधितह आरभ्य अंत परियंतम रसह रसह एव भवती परंच तम रसम वयम तावत स्मिकर्तुम नेशक्णू मैं हैं नेप्राप्तुम कर्थुम शक्णू मैं यावत् सहरसह प्रठक नेक्रियते यदार सभुय असमाक्य पूरत りました तम रसंड़ iv वयम पीवामन है आनन्दस्य प्राप्तिर भवति अधिक मधुरताम अधिकम मधुरम तस्य रशस्य वयं प्राप्तुम शक्नुमं तथा इव वेदेसु पुरानेसु उपनिशदसु यदकीमपी वर्तते तस सार रूपेन एव इयम भागवती कथा वर्तते रस फल रूपेन रस रूपेन इदि अस्माकम पुरत हा आगच्चती त्रही सर्वे भगता हा तस रसास्वादनम कर्तुम शक्नुमंती ओम धन्यवाद हा सरवेब्य नमो नमह